नमस्कार दोस्तों इंडियन हेल्टिप्स में आपका स्वागत है इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं मिश्री की फाइदों के बारे में इसे जानने के लिए एफ वीडियो अंतक देखे उसे पहले आप हमारा चानल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो हमारा चानल को सब्सक्राइब करें और बगल का बेल बटन दबाना ना पूलें मिश्री को रॉक शुगर भी कहा जाता है दरासल शक्कर के जमे हुए कंड को ही मिश्री कहते है यानि ये मिटास का ही दूसरा नाम है मिश्री को आयरुवेदा में भी इस्तमाल किया जाता है मिश्री कई समस्याओं को लिए भी राम बान जैसा काम करता है अब जान लेते हैं मिश्री का फाइदा खांसी में तुरंत फाइदा देता है मिश्री गले में खराश महसूस हो रहा है या कांसी परेशन कर रही है तो मिश्री इसे दूर करने में मदद करता है मिश्री का छोटा सा तुकडा मुँ में रखे खांसी में आराम आने लगेगा दूसरा उपयोग है मिश्री का पानी देगा गर्मी से आराम मिश्री में मिटास और तंडक दोनों गुण होते हैं तेज गर्मी में मिश्री का प्रयोग थंडा ताजा पे बनाने के लिए किया जाता है ये ग्लास पानी में थोड़ा सा मिश्री को मिला कर पीने से शरीर को गर्मी से राहत मिलती है साथ ही शरीर को एनरजी प्राप्त होती है तीसरा उपयोग है हिमोगलोबिन को बढ़ाता है जी हाँ माना जाता है कि गरम दूद में केसर और मिश्री को मिला कर पीने से शरीर में शक्ती मिलेगा साथ ही शरीर में हिमोगलोबिन का मात्रा भी बढ़ती है जिससे त्वच्छा में कांती आती है दूद योन दुर्बलता दूर करने वाला भी माना जाता है चौता उपयोग है किन रिंकल्स को दूर करती है मूँ के छाले होने पर याने कि फेस रिंकल्स आने पर मिश्री को इलाईची के साथ मिला कर पेष्ट बना ले इस पेष्ट को आप अपने मूँ पर 20 मिनिट तक 4 दिन लगाने पर चाले जल्दी से दूर हो जाती है तो दोस्तों ये था हमारे ये वीडियो मानते हैं कि ये वीडियो आपको बहुत लाबदायक था हमारे इस वीडियो को लाइक करें शेर करें और कमेंट करना न भूले फिर नया वीडियो में नया टॉपिक के साथ मिलते हैं तब तक के लिए स्वस्त रहे, मस्त रहे, कुश रहे और अपना खायाल रखे धन्यवाद